जो आदमी परिस्थितियों से खुश होता हो ना, वो कभी जिंदगी में खुश नहीं हो सकता, क्योंकि परिस्थितियां हर दम बदलती है। परिस्थिति कभी भी सम नहीं रह सकती है। सुख दुख it only depends on the situation. अगर आप बाहर गर्मी में से आ रहे हो, आप बाहर गर्मी में से, एकदम भरी गर्मी में से आ रहे हो और फिर यहां एसी चल रहा हो तो आपको सुख मिलेगा। लेकिन बाहर एकदम ठंड पड़ रही हो और फिर यहां एसी चल रहा हो तो परेशान हो गए, दुखी हो गए। यहां या एसी तब भी चल रहा, आज भी चल रहा, लेकिन परिस्थिति बदली तो सुख दुख भी बदला। जीवन में परिस्थितियां कभी बराबर नहीं रहती है, हमेशा परिस्थितियों का जो मीटर है वो बढ़ता घटता रहता है। लेकिन जिसने सोच लिया ना कि मुझे जीवन में बस खुश रहना है, प्रसन्न रहना है, वेद कह रहे हैं प्रसन्नता ही भगवान का दूसरा स्वरूप है। आनंद में रहना, मुस्कुराते रहना, ये भगवान का दूसरा स्वरूप है। ये प्रसन्नता जो मिली है ना, ये मानव जन्म को ही मिले। बताइए, आपने किसी गधे को 32 दांत दिखाते हुए देखा है? ये देखिए हम कितने सुंदर लग रहे हैं। नहीं देखा हो। मनुष्य दिखा सकता है, इतने पर भी वो दिखाता नहीं। दांत दिखाने का मतलब मुस्कुराना, हंसना, कोई भी कोई परिस्थिति आए उसमें खुश रहना, हंसते रहना। इसीलिए हमको और आपको ठाकुर जी ने मौका दिया है सुखी रहने का, प्रसन्न रहने का। सुख का मतलब कह रहे हैं कि कोई तन दुखी, कोई मन दुखी, कोई धन बिन रहे उदास, थोड़े थोड़े सब दुखी पर सुखी राम को दास। भगवान का दास जो है ना, वो भगवान के चरण पकड़ लेता है तो फिर उसका जीवन पूरा आनंद में बीतता है।